IPL 2023 में Lucknow Super Giants और मुंबई इंडियंस के मैच से पहले एक बड़ी घटना सामने आई है। सचिन तेंदुलकर के बेटे Arjun Tendulkar को कुत्ते ने काट लिया है। इस घटना का खुलासा Arjun Tendulkar ने खुद तब किया जब वो लखनऊ के इकाना स्टेडियम में लखनऊ के खिलाड़ियों से मिल रहे थे। बता दें कि बाएं हाथ के ऑलराउंडर Arjun Tendulkar Mumbai Indians का हिस्सा है। Lucknow Super Giants ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें Arjun Tendulkar लखनऊ के दो खिलाड़ियों युद्धवीर सिंह और मोहसिन खान से मिलते दिख रहे हैं। इसी मुलाकात के दौरान वो उन दोनों से बता रहे हैं कि उन्हें कुत्ते ने काट लिया है। इसी वीडियो में एक क्रिकेटर Arjun Tendulkar को गले लगाते वक्त पूछता है कि उनकी उंगली में क्या हुआ। इसके जवाब में अर्जुन ने कहा कि कुत्ते ने काट लिया है। इसके बाद साथी खिलाड़ियों ने पूछा कि कब, तो उन्होंने कहा कि एक दिन पहले। इस वीडियो में उनका दर्द साफ नजर आ रहा है। अब सवाल ये है कि कुत्ते ने उन पर हमला कब किया। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि एक दिन पहले। Arjun Tendulkar का हाल जानने के बाद युद्धवीर सिंह और मोहसिन खान दोनों ने उन्हें खुद का ख्याल रखने को कहा। वीडियो में देखकर पता चलता है कि कुत्ते ने अर्जुन के बाएं हाथ पर काटा है। चोट के निशान उनकी उंगलियों के पास ही हैं। बस गनीमत ये रही है कि वो निशान गहरे नहीं हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो वो नेट्स पर गेंदबाजी करते नहीं दिखते। बहरहाल Arjun Tendulkar Lucknow Super Giants के खिलाफ मुकाबला खेलेंगे या नहीं, इसका फिलहाल पता नहीं। उन्होंने इसी सीजन में IPL debut Kolkata Knight Riders के खिलाफ किया था। डेब्यू के बाद उन्होंने लगातार चार मैच खेले, फिर टीम से बाहर हो गए। IPL 2023 में जो चार मैच अर्जुन ने खेले हैं, उनमें उन्होंने तीन विकेट चटकाए हैं। जहां तक मुकाबले की बात की जाए तो लखनऊ के इकाना स्टेडियम पर खेला जाने वाला मुकाबला लखनऊ और मुंबई दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। ये मुकाबला एलिमिनेटर तो नहीं है, लेकिन इसका फील थोड़ा वैसा ही होगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि यहाँ हारने वाली टीम के लिए प्लेऑफ की रेस में मुश्किलें पैदा हो जाएंगी। IPL 2023 में ये दोनों टीमें पहली बार आपस में टकराएंगी। इससे पहले पिछले सीजन में दोनों टीमें दो बार भिड़ी थी और दोनों ही मैच Lucknow Super Giants ने जीते थे। अब देखना ये होगा कि mumbai indians उनके खिलाफ पहले जीत दर्ज कर पाती है या नहीं। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। साथ ही साथ देश दुनिया की तमाम हर छोटी और बड़ी खबरों की जानकारी के लिए बने रहें न्यूज़ नेशन के साथ।